Hello learners, welcome once again to CommerceWalabhaiya YouTube platform. Commerce Wala Bhaiya YouTube platform में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई काफी अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि इन दिनों आने वाले टाइम पे जैक बोर्ड्स का ट्वेल्थ का हम लोगों ने सीरीज ले रखा था, जो सीरीज की, आ, जो सीरीज अब खत्म हो रही है, इसलिए क्योंकि अब ट्वेल्थ की एग्जामिनेशन जो हमारे मेन मेन सब्जेक्ट थे जिसमें फोकस हम लोगों ने कर रखा था, अकाउंट, बीएसटी, इकोनॉमिक्स, उसके एग्जाम्स खत्म हो चुके थे। अब class 11 के बच्चों के लिए जो आने वाले टाइम पे झारखंड में जो 27, 28, 29 I think फरवरी को एग्जाम है और 28 में भी, ठीक है, फरवरी में ही एग्जाम है। तो अब उनके लिए एक सीरीज हम लोग लेकर के आ रहे हैं एमसीक्यू का सीरीज, क्योंकि उनका जो एग्जामिनेशन होगा वो एमसीक्यू का ही होगा, तो आपके लिए ये बहुत बेनिफिशियल साबित होगा। तो चलिए इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आते हैं हम लोग अपने पीडीएफ पे। चलिए एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं CommerceWalabhaiya by NWB में। अगर आप चैनल में नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, उससे सारी की सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाया करेंगी। चलो चलिए हम लोग आते हैं आज के सवाल में, जहां पे हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली हम लोग पढ़ेंगे कि हम लोगों को एमसीक्यू में किस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपके वो हैं जो प्रीवियस ईयर में ऑलरेडी आ चुके हैं और कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि एमसीक्यू खुद के द्वारा बनाया गया है, जो कि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया है, which of the following best defines the economics. Economics को सबसे अच्छा कौन डिफाइन कर रहा है नीचे दिए गए स्टेटमेंट में। सबसे पहला दिया हुआ है the study of how individual spend their money, मतलब एक इंडिविजुअल कैसे अपने मनी को स्पेंड करता है, क्या ये डिफाइन करता है। दूसरा, the study of how society manages its scarce resources, कैसे अपने स्कार्स रिसोर्सेस को मैनेज करता है, क्या ये उसका पॉइंट है। या फिर तीसरा, the study of how to maximise profit in a business, कैसे प्रॉफिट को बिजनेस में मैक्सिमाइज किया जा सके ये बताता है। या फिर the study of how government allocate resources, तो गवर्नमेंट कैसे रिसोर्सेस को एलोकेट करती है ये बताता है। तो सर इकोनॉमिक्स में जो बेस्ट पॉसिबल डेफिनेशंस होता है वो स्कार्सिटी का होता है। क्या होता है? स्कार्सिटी का होता है। तो एक बात बताओ, जहां पे स्कार्सिटी रिसोर्सेस को मैनेज करते हुए दिखाई दे, क्या वो डेफिनेशन सही होगा? जी सर। तो the study of how how society manage its scarce resources, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? इकोनॉमिक्स बोल सकते हैं। ठीक है, चलो नीचे आंसर भी दिया हुआ है। What does the term opportunity cost refers to? Opportunity opportunity cost किसको बोलते हैं? तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का देखो एक बेस्ट नाम होता है द नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव या नेक्स्ट बेस्ट फॉरगॉन। ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। इसका एग्जांपल आपको क्लास में भी बता रखा है, मैं यहाँ पे भी बता रहा हूं। जैसा कि होता क्या है कि जब भी हम लोग जैसे कि मैं एक टीचर हूं, ठीक है, तो मेरे को पढ़ाने का मौका मिल रहा है एक स्कूल में, एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में और एक कॉलेज में, ठीक है। तो मैं, चलो दो ही एग्जांपल हो, मेरे को एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पढ़ाने का मौका मिल रहा है और एक कॉलेज में पढ़ाने का मौका मिल रहा है। कॉलेज में मेरे को फिफ्टी थाउजेंड दिया जा रहा है और यहाँ पे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मेरे को सिक्सटी थाउजेंड दिया जा रहा है। तो मैं किसको चुनूंगा? तो सर मैं चुनूंगा जो सिक्सटी थाउजेंड, जो हाईएस्ट पेड होगा उसमें चुनूंगा। सिक्सटी थाउजेंड मैंने चुन लिया, लेकिन फिफ्टी थाउजेंड को जो मैं छोड़ दिया वो मेरा क्या हो जाएगा, वो मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहलाएगा। तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो the cost of an item in terms of next best alternative foregone, next best alternative foregone जिसको हम लोगों ने छोड़ रखा था, तो नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव कौन सा था, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, वो हो जाएगा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ठीक है। Next, which of the following is not considered as a factor of production. तो सर इसमें फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में लैंड आता है, बिल्कुल, लेबर आता है, बिल्कुल, कैपिटल आता है, और एक आएगा आपका एंटरप्रेन्योर, ठीक है। लैंड है, लेबर है, होगा ये, कैपिटल ये भी होगा, उसके बाद आपका दिया हुआ है लैंड ये भी होगा, मनी इसका ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं कहलाता है, ठीक है। लैंड, लेबर, कैपिटल और entrepreneurship. Next, in which in economics what does the term demand refers to, demand किसे कहते हैं, ठीक है। तो डिमांड को समझने के लिए आप एक चीज समझो, अगर मेरा क्लासेस आप लोगों ने देख रखा है, हालांकि अभी हम लोगों ने इकोनॉमिक्स क्लास शुरू ही करा था, तो अगर आप उसको देखे होंगे तो आपको ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलो ऑप्शन पढ़ते हैं। Number one, the desire of a consumer to buy product, किसी भी चीज का डिजायर होना, क्या उसको हम लोग डिमांड बोलेंगे? Next, the quantity of a product that producers are willing to sell, sell का तो यहाँ पे बात ही नहीं होना चाहिए, यहाँ पे परचेज का बात होना चाहिए क्योंकि डिमांड का बात है। The amount of money consume consumers have to spend on goods and services, जो उनको कंज्यूम करना है मतलब वो खर्च करना है। The price at which a good is sold in the market, price जिसपे गुड्स को बेचा जाता है। हालांकि किसी भी चीज का डिजायर होना भी डिमांड नहीं कहलाता है, ठीक है, किसी भी प्रोडक्ट का डिजायर होना भी डिमांड नहीं कहलाता है। डिजायर होने के बाद हम लोग मतलब जैसे किसी भी चीज को खरीदने का डिजायर है, इच्छा है, उसके बाद उस पर पैसा खर्च करने के लिए मेरे पास पैसा होगा, प्लस मेरे को वो पैसा खर्च करने के लिए विलिंगनेस होगा, तब जाके वो डिजायर होता है, ठीक है। नीड्स के बाद वांट्स होना चाहिए, फिर जाके डिमांड होता है। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमको इसके ऑप्शंस में वेग नजर आ रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन को छोड़ेंगे, ठीक है, ये क्वेश्चन को छोड़ देंगे, ठीक है। Next, which of the following is determinant of demand? Determinant of demand, demand का क्या क्या डिटर्मिनेंट्स होते हैं? तो सबसे पहले प्राइस ऑफ ए प्रोडक्ट जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स जरूरी है, रिलेटेड गुड्स में कौन कौन से दो गुड्स आ जाते हैं?
सर रिलेटेड गुड्स में एक आ जाएगा आपका सब्सटीट्यूट गुड्स, एक आ जाएगा आपका कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। उसके बाद कंज्यूमर का इनकम, क्या ये भी जरूरी है? बिल्कुल, कंज्यूमर का इनकम नहीं होगा फिर प्रोडक्ट का हम लोग डिमांड डिटरमिनेंट कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स जरूरी है। तो आपका फोर्थ नंबर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। Next, when the price of a goods increases, जब किसी भी गुड्स के प्राइस इंक्रीज होते हैं तो what happens to the quantity demand. तो सर क्वांटिटी डिमांड क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो क्वांटिटी डिमांड कहां गया, डिक्रीजेस, ठीक है। जस्ट अपोजिट, अपोजिट रिलेशन, जिसको इनवर्स रिलेशन भी कहा जाता है, ठीक है। चलो next, what is the law of supply. Law of supply, law of supply, देखो यहां पे जैसे डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है, लेकिन सप्लाई में आपका क्या होता है, पॉजिटिव रिलेशन होता है। क्या होता है, पॉजिटिव। पॉजिटिव नहीं लिख सकते हो, सबसे अच्छा रहेगा लिखो डायरेक्ट रिलेशन, ठीक है। अगर प्राइस बढ़ा तो डिमांड भी बढ़ेगा, ठीक है, मतलब सॉरी सप्लाई बढ़ेगा, सप्लाई बढ़ गया तो प्राइस बढ़ जाएगा। इसका बेस्ट एग्जांपल एक ले लो, ठीक है। अभी कुछ समय पहले आप लोगों ने देखा था, एक, चलो एक वेजिटेबल्स का एग्जांपल ले लेते हैं, अनियन का एग्जांपल लेते हैं। अनियन का प्राइस बढ़ा था, ठीक है। तो जब ऑनियन का प्राइस बहुत ज्यादा घट गया था ना, तो देखो हालांकि ये क्रिएट किया गया था, ये मतलब मार्केट के द्वारा क्रिएट किया जाता है, ठीक है, ये इलीगल है लेकिन मार्केट में ये क्रिएट करते हैं लोग, ठीक है। क्या करते हैं बिचौलिए कि उसके स्टॉक, उसके जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसको स्टॉक करके रख लेते हैं, ठीक है, मार्केट तक पहुंचने ही नहीं देते हैं। जब किसी भी चीज का प्राइस बहुत कम हो जाता है तो उन लोग को प्रॉफिट कम होने लगता है, तो जब प्रॉफिट कम होने लगेगा तो कहीं ना कहीं अल्टीमेटली वो लोग सप्लाई को रोकेंगे। सप्लाई को रोकेंगे इसलिए क्योंकि प्रॉफिट ही नहीं हो रहा तो वो प्रोडक्ट को बेच के कोई फायदा नहीं है। तो वो लोगों ने क्या करा, प्याज को स्टॉक करने लगे, ठीक है, प्याज को मार्केट तक पहुंचने ही नहीं देने लगे, वेयर हाउसिंग करने लगे। तो अचानक से प्राइस का डिमांड ज्यादा होने लगा। अब प्राइस का डिमांड ज्यादा होने लगा तो सप्लाई भी ज्यादा मांगने लगा, लेकिन ये लोग प्राइस तो बढ़ा दिए थे। तो अब देखो ध्यान से, जैसे सप्लाई बढ़ेगा प्राइस भी बढ़ गया, क्योंकि डिमांड ज्यादा हो रहा है तो सप्लाई भी ज्यादा करना पड़ेगा। तो यहां पे क्या देखा आप लोगों ने कि प्राइस के बढ़ने से सप्लाई भी बढ़ा और प्राइस के घटने से सप्लाई भी घटा। तो यहाँ पे किस तरह का रिलेशन देखने को मिल रहा है, तो सर ये डायरेक्ट रिलेशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या क्या दिया हुआ है, as price decreases supply decreases, sorry हाँ क्वांटिटी सप्लाई डिक्रीजेस, या फिर as price decreases quantity supply increases, as increases quantity supplied, as price increases quantity supply decreases, as price increases quantity supplied increases. देखो यहाँ पे देखो ये दोनों के दोनों ही पॉइंट सही हैं। प्राइस अगर डिक्रीज करेगा तो क्वांटिटी सप्लाई भी डिक्रीज करेगा, अगर प्राइस अगर इंक्रीज करेगा तो क्वांटिटी सप्लाई भी इंक्रीज करेगा, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट रिलेशन होता है। तो ये दोनों के दोनों पॉइंट बिल्कुल सही हैं, दोनों के दोनों पॉइंट बिल्कुल सही है, करेक्ट है, ठीक है। चलो next, which of the following is not a determinant of a supply. Supply का कौन कौन सा डिटरमिनेंट्स नहीं है? तो टेक्नोलॉजी है सर, कॉस्ट ऑफ इनपुट बिल्कुल, कॉस्ट इनपुट का तो कॉस्ट होगा ही होगा, ठीक है। Price of a product, sir price of the product से कोई मतलब नहीं है यहाँ पे हमको, इसलिए सप्लाई को अफेक्ट नहीं करेगा। Government policies, sir government policies तो है, गवर्नमेंट पॉलिसीज कहीं ना कहीं उसको अफेक्ट कर देंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा आंसर आपका क्या, प्राइस ऑफ ए प्रोडक्ट। बोला है what happens to the equilibrium price and quantity when there is an increase in both demand and supply. क्या होगा इक्विलिब्रियम प्राइस में जब किसी भी चीज, एक sorry, what happens to the equilibrium price and quantity, equilibrium price और क्वांटिटी में क्या फर्क देखने को मिलेगा जब there is an increase in both demand and supply. Demand भी बढ़ रहा है और सप्लाई भी बढ़ रहा है। तो सर जब भी डिमांड भी बढ़ता है और सप्लाई भी बढ़ता है तो उस सिचुएशन में इक्विलिब्रियम का प्राइस और क्वांटिटी दोनों का दोनों ऊपर की ओर शिफ्ट हो जाएगा, मतलब दोनों का दोनों इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। चलिए next, which of the following is not a type of a market structure. इसमें से कौन सा मार्केट स्ट्रक्चर का टाइप नहीं है? सर मोनोपोली है, बिल्कुल मोनोपोली मतलब one producer one seller and large number of buyer, ठीक है। ओलिगोपोली में few seller large number of buyer, monopolist में भी सेलर्स होते हैं और बायर्स भी होते हैं, लेकिन बार्टर सिस्टम जो है ये इसका पॉइंट नहीं है। बार्टर सिस्टम कोई मार्केट का स्ट्रक्चर नहीं है। मोनोपोली, ओलिगोपोली, डुओपोली, मोनोपोलिस्ट, ये सारे के सारे आप लोगों ने पढ़ रखा है। या और बार्टर सिस्टम ये एक सिस्टम है जिसके तहत क्या होता है कि चीजों के बदले चीजों को एक्सचेंज करना, जो कि पहले के टाइम पे चला करता था कि वीट के बदले, जैसे मेरे को in exchange of wheat I need shoes, ठीक है, तो मेरा एक बोरी गेहूँ लेकर के आप क्या करोगे, मेरे को एक जोड़ी जूता दे दोगे, तभी मैं उसको एक्सचेंज कर पाऊँगा। तो बार्टर सिस्टम एक डबल कॉन्स्टेंट सिस्टम हुआ करता था जो कि बहुत पहले चला करता था, जब हमारे पास आ, कह सकते हैं कि आ, मनी सिस्टम नहीं था, उस टाइम बार्टर सिस्टम चला करता था। Next, what is the main characteristic of a perfectly competitive market. Perfectly competitive market का मेन कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है? तो यहाँ पे होता है large number of sellers and buyers. तो देखो लार्ज नंबर ऑफ बायर्स, यहाँ पे large number of buyers and one seller ना, ये तो मोनोपोली का केस है। Many sellers and one buyers ना, many sellers and many buyers, मतलब कि यही यही कॉन्सेप्ट को बोला है लार्ज, एक ही बात है, number of Sellers and buyers, ठीक है। चलो next, which of the following is not a characteristic of a monopoly. Monopoly का कैरेक्टरिस्टिक क्या नहीं है? सिंगल सेलर होता है, बिल्कुल होता है। नो क्लोज सब्स्टिट्यूट, बिल्कुल इसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होता है। प्राइस टेकर, सर ये प्राइस टेकर नहीं होता है, ये प्राइस मेकर होता है, ये पॉइंट गलत है। हाई बैरियर टू एंट्री, बिल्कुल हाई बैरियर टू एंट्री इसीलिए होता है क्योंकि यहाँ पे ये प्रोडक्ट सिर्फ मैं ही बना रहा हूं, दूसरे को पता ही नहीं है, और दूसरे को दूसरे को मैं अपना फॉर्मूला क्यों बताऊंगा प्रोडक्ट का, ठीक है। तो यहाँ पे बैरियर्स होता है टू एंट्री, ठीक है। और ये यहाँ पे गलत है और इसके जगह पे क्या आंसर होना चाहिए? प्राइस मेकर नॉट टेकर, ठीक है। चलो, GDP stands for gross domestic product, GDP stands for gross domestic product, ठीक है। चलो उसके बाद विच ऑफ द फॉलोइंग, अच्छा जीडीपी होता क्या है, इसको हिंदी में बोला जाता है सकल घरेलू उत्पाद। जो हमारे घरेलू उत्पाद मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक, जो हमारे कंट्री के अंदर के अंदर ही जो प्रोडक्ट का टोटल हो रहा है उसको हम लोग बोलेंगे gross domestic product. Next, which of the following is not included in the calculation of GDP. GDP के कैलकुलेशन में क्या क्या इंक्लूड नहीं होता है, हालांकि ये ट्वेल्व का पार्ट है बट देख लो, जीडीपी जीडीपी के कैलकुलेशन में गवर्नमेंट का क्या खर्च है वो इंक्लूड होगा। ट्रांसफर पेमेंट, देखो ये इंक्लूड नहीं होता, ट्रांसफर पेमेंट बिल्कुल अलग चीज है। इन्वेस्टमेंट का स्पेंडिंग, कंज्यूमर का स्पेंडिंग, ट्रांसफर पेमेंट क्या होता है ना, देखो छोटा सा टॉपिक है समझ लो। ट्रांसफर पेमेंट का मतलब होता है कि, हालांकि ये नहीं होना चाहिए आपके ये पे, बट है तो कोई बात नहीं, आ, आप इसको चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, ठीक है, स्किप कर सकते हो, ठीक है। चलो, व्हाट इज इन्फ्लेशन. इन्फ्लेशन क्या होता है? तो सर इन्फ्लेशन का मतलब होता है an increase in general price level of goods and services. General price level में बढ़ोतरी देखने को मिलता है किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज में, उसको बोला जाता है inflation. Next, what is fiscal policy. तो गवर्नमेंट के जो भी पॉलिसीज होते हैं उनको फिस्कल पॉलिसी कहा जाता है, और जो आरबीआई या फिर सेंट्रल बैंक के जो पॉलिसी होते हैं उसको मॉनेटरी पॉलिसी कहा जाता है, ठीक है। तो जो पॉलिसी गवर्नमेंट तय करती है अपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर्स के, उसको फिस्कल पॉलिसी कहा जाता है, और जो पॉलिसी सेंट्रल बैंक तय करती है उसको मॉनेटरी पॉलिसी कहा जाता है। तो मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर आप bank rate, statutory liquidity rate, repo rate, CRR, MSF, ये सब के बारे में आप पढ़ते हैं। तो फिस्कल पॉलिसी यहां पे हो जाएगा कि government policy concerning taxation and spending, government कितना टैक्स लेगी, मतलब गवर्नमेंट का क्या रेवेन्यू होगा और गवर्नमेंट का क्या खर्च होगा, ठीक है। चलो, Next, what do, what does the term budget deficit refers to? देखो हालांकि इंडिया का तो आ, हमेशा डेफिसिट में ही देखने को मिलता है, बट एक चीज समझेंगे ध्यान से कि डेफिसिट का मतलब क्या होता है। जब हमारा गवर्नमेंट का स्पेंडिंग ज्यादा होता है एज कंपैरिजन टू गवर्नमेंट का कलेक्शन ऑफ टैक्स, तो गवर्नमेंट का जो रिवेन्यू होता है वो कम होता है और स्पेंडिंग ज्यादा होता है, तो उसको बोलते हैं बजट डेफिसिट। तो एक चीज समझो, बजट डेफिसिट यहां पे पूछा है refers to government spending exceeding, मतलब गवर्नमेंट का खर्च एक्सीड कर रहा है as comparison to revenue. Revenue मतलब जो वो टैक्सेशन से रिसीव कर रहा है, तो यही इसका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, मतलब स्पेंडिंग को बढ़ना, खर्च बढ़ना और रिवेन्यू घटना। ठीक है, चलो, what does the term trade deficit refers to? Trade deficit, trade deficit का मतलब क्या होता है? इंडिया में भी इसका एक एग्जांपल ले सकते हो। जब हमारा दो चीज समझते हो, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट। एक्सपोर्ट मतलब जब हम लोग अपने कंट्री से कोई सामान बाहर भेज रहे हैं तो उसको बोलते हैं एक्सपोर्ट करना, और जब कोई दूसरे कंट्री से सामान अपने कंट्री में मंगा रहे हैं उसको बोल रहे हैं इंपोर्ट करना। ठीक है, तो ट्रेड डेफिसिट, डेफिसिट कब देखने को मिलेगा? जब हम लोग कम एक्सपोर्ट किए होंगे और इंपोर्ट ज्यादा किए होंगे। ठीक है, तो मतलब when import is exceeding than export. ठीक है, जब इंपोर्ट एक्सीड करेगा किसको? एक्सपोर्ट को, तो जब इंपोर्ट मेरा बढ़ जाएगा एज कंपैरिजन टू एक्सपोर्ट, उसको हम लोग क्या बोलेंगे सर? उसको बोलेंगे डेफिसिट, ट्रेड डेफिसिट। ठीक है, चलो next, what is comparative advantage? Comparative advantage क्या होता है, ध्यान से देखेंगे। The ability of a country to produce a good at a lower opportunity cost than another country. हाँ, दूसरे कंट्री से जब हम किसी भी गुड्स को कम प्राइस में यहाँ पे, मतलब हम एबल हैं प्रोड्यूस करने में कम प्राइस में, तो उसको बोलते हैं कॉम्पैरेटिव एडवांटेज। ठीक है, तो ऑब्वियसली है कि जिसपे हमको कॉम्पैरेटिव एडवांटेज, हम उसी के गुड्स, वही गुड्स को प्रोड्यूस करेंगे। जिसपे नहीं है कॉम्पैरेटिव एडवांटेज दूसरे कंट्री, दूसरा कंट्री उसको दो रुपया में कर ले रहा है, हमको वही चीज करने में, जैसे कि हम लोग कभी भी चाइना को जो हम लोग दिवाली के टाइम पे जो लाइट लगाते हैं, लड़ी लाइट, उस पर बीट नहीं कर पाते हैं। क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि जो वो वहां से ला करके यहाँ पे तीस रुपए में बेच देता है टैक्स वैक्स भरने के बाद, वही चीज को हम लोग यहाँ पे बना करके भी गवर्नमेंट का इतना छूट ले करके भी तीस रुपए में नहीं बेच पाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन उतना नहीं है। ठीक है, चलो, what is the law of diminishing marginal utility? तो law of diminishing marginal utility का मतलब होता है कि जैसे जैसे हमारा कंजम्पशन इंक्रीज होगा किसी भी प्रोडक्ट के प्रति, हमारा जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो घटते जाएगा, लेकिन इंक्रीजिंग रेट में, मतलब धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके घटेगा। ठीक है, चलो ये होता है ये है हमारा टोटल 20 क्वेश्चन जिसको हम लोगों ने आज करा, ठीक है। चलिए, हालांकि आपसे मैं एक और एक बात बताऊंगा कि हमेशा एक क्वेश्चन आपको मैं एज ए होमवर्क के तौर पे दे रहा हूं, relationship between TU MU और marginal utility, marginal utility must read, ठीक है। इससे रिलेशनशिप हमेशा पूछता है एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए आज के इस सेशन को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले सेशन में। अगले सेशन में देखते हैं आपके लिए क्या लेकर के आप आते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, पढ़ते रहिए अच्छे से, एग्जाम के प्रिपरेशन करते रहिए। Bye bye, take care, good night.